Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.
YouTube पर TAG TV का चैनल सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन का बटन भी दबाइए। किसी किस्म का चैलेंजिंग ज़माना हो, TAG TV अपने व्यूज़ और न्यूज़ लाने में देर नहीं करता। आपका तआवुन भी हमें चाहिए। TAG TV को अगर आप स्पॉन्सर्स कर सकें, आप इश्तहार दे सकें, तब भी हम आपके बहुत शुक्रगुजार होंगे।
गाजी Kashmir का लकब दिया था आपके वजीर आजम ने।
Kashmir कोई इशू नहीं है, नहीं चाहिए पाकिस्तान को। पाकिस्तान से ये चार सूबे नहीं संभल रहे, आप इंडिया को भी नहीं दो, पाकिस्तान को भी नहीं चाहिए Kashmir. Kashmir को अपने रहने दो, अपने अपना ऊपर रहने दो उनको। ने Kashmir एक इशू बना दिया, Kashmir कोई इशू नहीं नहीं है। जो वहां पे लोग रहते हैं, मैं कहता हूं चलो पाकिस्तान को नहीं चाहिए Kashmir, इंडिया को भी ना दो, Kashmir अपना एक मुल्क बने। एटलीस्ट इंसानियत तो जिंदा रहे ना, जो इंसान मर रहे हैं वो तो ना हो ना यार। नहीं चाहिए पाकिस्तान को, पाकिस्तान से ये चार सूबे नहीं संभल रहे।
लेकिन मोदी को मोदी को ये नहीं पता कि हमारी सात लाख फौज के पीछे बाईस तेईस करोड़ की फौज खड़ी हुई है पीछे। सब अपनी फौज के साथ हैं। सलूट करता हूं मैं अपनी पाक फौज को और उनके शहीदों को, और खास तौर पे जो लोकल लोग हैं, जो लोकल कम्युनिटी है, जिस तरीके से वो पाक फौज का साथ दे रही है, इस पे मैं उन सबको सलाम पेश करता हूं।
Shahid Afridi एक ऐसा पठान है जो किसी एक बात पर कायम नहीं रहता। हमने सुना था कि पठान अपनी ज़ुबान के बहुत पक्के होते हैं, मगर ये तो हर रोज़ अपनी ज़ुबान भी बदल लेता है और अपना बयान भी बदल लेता है। कभी ये कहता है कि पाकिस्तान से चार सूबे नहीं संभाले जाते तो हमने Kashmir का क्या करना, और फिर कभी ये कहता है कि हमारी सात लाख आर्मी के पीछे बाईस करोड़ अवाम खड़े हैं और हम इंशाअल्लाह जीत के रहेंगे, Kashmir लेकर रहेंगे।
जबकि हमारे पूरे पाकिस्तान की फौज सात लाख की है, लेकिन मोदी को मोदी को ये नहीं पता कि हमारी सात लाख फौज के पीछे बाईस तेईस करोड़ की फौज खड़ी हुई है पीछे। सब अपनी फौज के साथ हैं। सलूट करता हूं मैं अपनी पाक फौज को और उनके शहीदों को, और खास तौर पे जो लोकल लोग हैं, जो लोकल कम्युनिटी है, जिस तरीके से वो पाक फौज का साथ दे रही है, इस पे मैं उन सबको सलाम पेश करता हूं।
शाहिद आफरीदी ने अपनी आफरीदी फाउंडेशन के सिलसिला में Kashmir में खाना और अमदाद की अशिया पहुंचाते हुए ये कहा कि कोरोना वायरस से ज़्यादा बड़ी बीमारी प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के अंदर है।
ये जो एक बहुत बड़ी बीमारी इस वक्त दुनिया में फैली हुई है, अल्लाह ताला हम सबको अपनी हिफ्ज़ अमान में रखे।
आमीन।
लेकिन इससे बड़ी बीमारी जो है वो मोदी के दिल और दिमाग में है।
बेशक।
वो, वो बीमारी और वो बीमारी मजहब की बीमारी है।
बेशक कोई शक नहीं।
मजहब को लेके वो सियासत कर रहे हैं और हमारे ये दो किलोमीटर पे जहां हमारे कश्मीरी भाई, कश्मीरी बहनें, बुजुर्ग हमारे, उनके साथ जो इतने अरसे से जुल्म कर रहा है वो आदमी, इंशाअल्लाह उसको इस दुनिया में भी जवाब देना होगा और आखिरत में भी जवाब देगा वो। मोदी को एक बात का पता होना चाहिए, है तो बड़ा दलेर बनने की कोशिश करता है, लेकिन है डरपोक आदमी। इतने छोटे से Kashmir के लिए सात लाख की फौज जमा कर दी है उसने।
यानी कोई यकीन नहीं कर सकता कि इस तरह की इंतहाई बदतमीज़ाना ज़ुबान एक एस्टैब्लिश्ड क्रिकेटर इस्तेमाल करेगा एक हेड ऑफ the state के ख़िलाफ़। Kashmir के सिलसिला में पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर हों, पाकिस्तान के कोई भी सेलिब्रिटी हों, मिनिस्टर्स हों, वो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के साथ 200 फ़ीसद इख्तलाफ कर सकते हैं, मगर इतना तो ख्याल होना चाहिए कि कहाँ पर कौन सी ज़ुबान इस्तेमाल करनी है। ये शाहिद अफरीदी का मामला नहीं है। प्राइम मिनिस्टर imran Khan ने कह दिया था बहुत अरसा पहले कि मैं एक छोटे कद के आदमी से क्या बात करूं। ये जो क्रिकेटर्स हैं, चाहे imran Khan हो चाहे शाहिद अफरीदी हो, क्या इन्होंने Kashmir को एक Cricket Field समझा हुआ है? क्या इनका ये ख्याल है कि जैसे क्रिकेट में हार जीत होती है, इसी तरह कौमों के बीच तनाज़ात की जो हार जीत है वो भी इसी तरह सहूलत के साथ हो सकती है? बहरहाल शाहिद अफरीदी के हवाले से मैं थोड़ी सी बात और करना चाहूँगा। शाहिद अफरीदी ने अपने आफरीदी फाउंडेशन के लिए हरभजन सिंह का भी मैसेज लिया और युवराज सिंह का भी मैसेज लिया, और इन दोनों भारतीय क्रिकेटर्स के मैसेजेस को वो अपनी फाउंडेशन में फंड रेज के लिए इस्तेमाल करता रहा।
लेकिन भारत के ख़िलाफ़ उसकी जो ज़ुबान है वो इतनी बदतमीज़ाना है। मेरा ये मसला नहीं कि शाहिद आफरीदी भारत के Kashmir के मौक़िफ़ से इख्तलाफ कर रहा है, उसको इख्तलाफ करने का हक है, चाहे वो दुरुस्त है चाहे वो गलत है, मगर जिस तरह की ज़ुबान इस्तेमाल करता है वो एक बदकिस्मती से मजमूई तौर पर पाकिस्तानी माइंडसेट की तर्जमानी करता है। वो अकेला नहीं है, बेशतर पाकिस्तानियों की ज़ुबान इसी तरह की एरोगेंट हो चुकी है। बहुत ही दुख से मैं ये बात कह रहा हूँ। जब मैं ये आपसे बात कह रहा हूँ तो मेरे शोज़ के हवाले से मेरे अपने ओरिजिन के जो पाकिस्तानी बहन भाई हैं उनमें से बहुत से मुझ पर ये इल्ज़ाम लगाते हैं कि तुम हिंदुत्व की बात करते हो, तुम भारत की बात करते हो। तो मैं इसलिए हिंदुत्व की सपोर्ट करता हूँ, मैं इसलिए भारत की सपोर्ट करता हूँ कि वहाँ से इस तरह के बयानात ना तो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के आते हैं जिस तरह के इमरान खान के आते हैं, और ना ही हरभजन सिंह के या किसी भी क्रिकेटर्स के या किसी भी स्टार के इस तरह के बयानात इतने गिरे हुए सतह के आते हैं जिस तरह के बयानात ये पाकिस्तान की सेलिब्रिटीज़ देती हैं। तो फिर जाहिर है एक इंडिपेंडेंट जर्नलिस्ट होने के नाते मैं उस मौक़िफ़ की हमायत करूँगा जिस मौक़िफ़ में बदतमीज़ी ना हो, जिस मौक़िफ़ में शाइस्तगी हो। लेकिन शाहिद अफरीदी का मज़ीद ये कहना है कि कोरोना वायरस से भी ज़्यादा बड़ी बीमारी मोदी साहब के अंदर है। ये तो मैं मोदी साहब कह रहा हूँ, वो तो बदतमीज़ाना लहजे में ये बात करता है। तो अगर इस तरह की ज़ुबान वो बरतता है और उसकी वजह वो ये बयान करता है कि मोदी मज़हब की वजह से, अपने रिलीजन से जुड़े होने की वजह से ऐसी हरकतें Kashmir में कर रहे हैं जो उनको पसंद नहीं, तो क्या ये अपने मज़हब से जुड़े होने की वजह से इस तरह की बदतमीज़ाना ज़ुबान शाहिद आफरीदी नामी शख्स इस्तेमाल कर रहा है? ये एक अहम सवाल है कि दूसरे के हवाले से आप इस तरह की ज़ुबान इस्तेमाल करेंगे, मगर जो आपकी घटिया ज़ुबान है क्या वो आपके मज़हब की वजह से है? यकीनी तौर पर ऐसा नहीं है, मज़हब का इसमें कोई कसूर नहीं है, ये माइंडसेट का कसूर है। ये शाहिद अफरीदी के अंदर मौजूद उस वायरस का कसूर है जो एक एरोगेंस की वजह से, एक बदतमीज़ाना रवैये की वजह से उसके अंदर सरायत कर आया।
बहरहाल हरभजन सिंह ने फिर जब भारत में उनके ख़िलाफ़ ये बात शुरू हुई कि आपने क्यों आफरीदी फाउंडेशन के लिए एक इस तरह का मैसेज रिकॉर्ड करवाया था, तो फिर वो अपनी वजाहतें अब टेलीविज़न चैनल्स पे कर रहे हैं, अपनी ट्वीट्स में कर रहे हैं, अपने बयानात में कर रहे हैं। वो ये कहते हैं कि मेरा अब शाहिद आफरीदी से कोई लेना देना नहीं, मुझे नहीं मालूम था कि वो हमारे प्राइम मिनिस्टर के बारे में, हमारे देश के बारे में इस तरह की ज़ुबान बरतेगा। मगर हरभजन सिंह जी, ये कोई शाहिद अफरीदी पहली बार थोड़ा कर रहा है, इससे पहले कई बार, एटलीस्ट कोई पाँच छः बार तो ऑन रिकॉर्ड है, शायद इससे भी ज़्यादा ऑन रिकॉर्ड हो, शाहिद अफरीदी यही कुछ कर चुका है, तो आपके इल्म में नहीं था। एक ऐसे ही इंटरव्यू में हरभजन सिंह ने गुप्ता जी को इंटरव्यू देते हुए कहा कि उनको ये एहसास था कि शायद ये ह्यूमैनिटी के लिए काम कर रहा है, तो चलिए मैं इसके लिए मैसेज रिकॉर्ड कर दूँ। पहले मैं गुप्ता जी की कर्टसी के साथ और टक ऐप की कर्टसी के साथ एक छोटा सा क्लिप उनके इंटरव्यू से आपको सुनाता और दिखाता हूँ।
बाकी जो कल अफरीदी ने किया उसके ऊपर आता हूं मैं। जो अफरीदी ने किया वो बदतमीजी है। वो कभी भी उठ के हमारे प्रधानमंत्री के बारे में या फिर हमारे देश के बारे में या हमारे देश के नागरिकों के बारे में कुछ भी बोल दे, ये हमारी बर्दाश्त से बाहर है।
कभी कभी आप जैसे उन्होंने आज इंडियन प्राइम मिनिस्टर के बारे में ये सब बोला, क्या कभी आपने उनके प्राइम मिनिस्टर के बारे में टिप्पणी की हो? मतलब आपको याद आता हो?
देखिए, आपको लगता है कि मेरा कद इतना बड़ा है कि मैं किसी भी एक बड़े जो ओहदे के लोग हैं या फिर उनके ओहदे के हिसाब से या मेरे से उम्र के लिहाज से मैं मेरे से बड़े हों तो मैं उनके बारे में बात कर सकता हूँ ऐसी? तो ये मेरे लिए अपनी बड़ी शर्मनाक बात होगी कि अगर मैं अपने बड़ों की इज्जत ना करूं। और हमें तो ये सिखाया जाता है कि बड़ों की इज्जत करते हैं, चाहे वो किसी भी धर्म का हो, किसी भी कास्ट का हो, किसी भी देश का हो। तो मेरे लिहाज से तो मैं कभी ऐसी टिप्पणी कर नहीं सकता।
आप ये इंटरव्यू यूट्यूब पे जाके पूरे का पूरा देख सकते हैं, सुन सकते हैं। गुप्ता जी ने बहुत अच्छा सवाल किया। उन्होंने कहा कि आपको हरभजन जी पहले भी तो पता था वो ऐसा ही कर रहा था, तो उन्होंने वही कहा कि मुझे नहीं पता था। फिर उनसे पूछा गया कि क्या उन शाहिद अफरीदी का कोई पॉलिटिकल एम्बिशन हो सकता है, तो हरभजन ने कहा हाँ मुझे लगता है ऐसा ही होगा। हमारे ये जो सरदार बहन भाई हैं ये बड़े भोले हैं। हरभजन तो बहुत ही प्यारे नौजवान हैं, लेकिन वो ये समझते हैं कि शायद ये कोई राजनीति के लिए शाहिद अफरीदी ऐसी बात कर रहा है। उनको ये नहीं पता कि ये राजनीति का मामला नहीं है, ये इनग्रेन्ड है माइंडसेट, बदकिस्मती से बदतमीज़ाना माइंडसेट शाहिद अफरीदी और इन जैसे लाखों करोड़ों लोगों के अंदर।
जब शाहिद अफरीदी ने कुछ अर्सा पहले ये बात अपने भोलपन में कह दी थी कि हमसे तो चार सूबे नहीं संभाले जाते, हमने Kashmir का क्या करना, तो उस वक्त शाहिद अफरीदी पर बहुत तनकीद हुई। मेरा ख्याल है उसके बाद शाहिद अफरीदी मोहतात हो गया।
नहीं चाहिए पाकिस्तान को, पाकिस्तान से ये चार सूबे नहीं संभल रहे।
मैंने यहाँ पर शाहिद अफरीदी को टोरंटो में कई बार देखा है। हरभजन सिंह भी एक बार मुझे उनको बहुत करीब से यहाँ देखने का मौका मिला और मैंने जो बॉडी लैंग्वेज में फ़र्क महसूस किया था, हरभजन बहुत डाउन टू अर्थ था और बहुत ही जिसे पंजाबी में कहते हैं बीबे अंदाज के साथ हर शख्स से उस महफिल में जिसमें वो मौजूद था, जिस महफिल में सैकड़ों लोग थे, वो हर शख्स से मिल रहा था। लेकिन शाहिद अफरीदी जैसे कोई खुदा हो, जैसे कोई मगरूर इंसान हो, किसी से मिल ही नहीं रहा था। खैर, मेरा तो जब भी ये सेलिब्रिटीज़, चाहे ये बॉलीवुड के हों, लॉलीवुड के हों, चाहे ये बड़े बड़े सिंगर्स हों, चाहे ये क्रिकेटर्स हों, आते हैं तो मैं आ, इनकी कदर करता हूँ इनकी परफॉर्मेंस की वजह से। मैं आमतौर पर एक मीडिया पर्सन होने के नाते मैं अक्सर मौजूद होता हूँ ऐसी जगहों पे, लेकिन मैं मिला नहीं करता, चूँकि एक तो उनकी सिक्योरिटी के इश्यूज़ होते हैं जो मैं I understand, दूसरा इनके अंदर एक एक गरूर होता है। लेकिन बदकिस्मती से ये जो पाकिस्तान से आने वाले आर्टिस्ट हैं, जिनका कंट्री भी छोटा है एज़ कंपेयर टू भारत, उनकी निस्बत ये जैसे आसमान पर बैठे होते हैं और गरूर से भरे होते हैं। भारत के इवन बॉलीवुड के भी सितारे मैं बहुत सों से मिला हूँ और क्रिकेटर्स भी टॉप के, वो डाउन टू अर्थ होते हैं जनरल। ये एक एक जनरल रवैया है। इसीलिए तो हरभजन जी ने इस वीडियो क्लिप में जो भी मैंने आपको दिखाया, गुप्ता जी के साथ बात करते हुए कहा था कि हमें इज्जत सिखाई जाती है बड़ों की करना, हम बड़ों की इज्जत करते हैं। बिल्कुल सच वो कह रहे हैं हरभजन जी, ये बड़ों की इज्जत करते हैं, लेकिन इधर ना कोई बड़े का लिहाज ना कोई छोटे का लिहाज, बदतमीजी कूट कूट के भरी हुई है। और मुझे समझ नहीं आती कि ये जो इस तरह के नारे ये लोग लगाते हैं और फिर इनके पीछे जो ट्रोल आर्मी ट्विटर्स पे बैठी हुई है नौजवानों की, उन ट्रोलर्स के अलावा भी जो एक पाकिस्तानी एक ख़ास तरह का माइंडसेट सोशल मीडिया पे बैठा हुआ है, जो मुझे भी बार बार शायद इस शो के बाद ज़रा ज़्यादा ही बदतमीज़ाना बातें करेगा, which I actually don't care. तो मैं सिर्फ ये सोचता हूँ कि क्या इनके नारों से, इनकी बदतमीज़ाना बातों से हिंदुत्व और हिंदूज के ख़िलाफ़ नफ़रत इनके दिलो दिमाग में भरी हुई है, उससे क्या ये Kashmir को ले लेंगे?
क्या आज तक बहत्तर सालों में ये Kashmir का एक इंच भी ले सके हैं? बल्कि आधा पाकिस्तान बांग्लादेश इनके हाथ से जा चुका है। ये सच नहीं मानने वाली जो है ना ये वाली कौम जो इस तरह की सोचें रखती है, सच नहीं मानना, झूठ बोलना है, अपने आप से भी नारे लगाने हैं और दावे करने हैं कि हम तो ये कर देंगे वो कर देंगे, हिंदुत्व हिंदुत्व ख़राब है, और ख़ुद माशाअल्लाह इंशाअल्लाह सुभान अल्लाह लेकर रहेंगे, अल्लाह ने चाहा तो लेकर रहेंगे, वो ठीक है और दूसरा काम गलत है। ये है इनका रवैया। और इसी रवैये की वजह से ये अपने ही मुसलमान भाइयों बांग्लादेशियों से अपना आधा मुल्क गंवा चुके हैं और Kashmir का एक इंच नहीं ले सके। और इस तरह के नारे और आर्मी के नारे जिंदाबाद आर्मी और फलां ढलां के साथ मैं दावे से कहता हूँ कि गुज़िश्ता बहत्तर साल में भी ये एक इंच नहीं ले सके और आइंदा सौ साल में भी ये एक मिली मीटर नहीं ले सकेंगे। ये बात याद रखिएगा। लेकिन मुझे दुख भी होता है और थोड़ा गुस्सा भी आ रहा है कि ये किस तरह के लोग हैं। बहरहाल इसी हवाले से भारत के एक नामवर क्रिकेटर, यंगस्टर पॉलिटिशियन गौतम ने क्या कहा है, क्या ही उम्दा बात की है, ज़रा उनका ये वीडियो क्लिप देखिए।
देखिए, मैं बहुत समय से कह रहा हूँ कि कई लोग सिर्फ उम्र में बढ़ते हैं, दिमाग में नहीं। और अगेन एक और एग्जांपल यही है कि 16 साल के आदमी बन चुके हैं वो, बच्चे तो रहे नहीं क्योंकि पेपर में तो 40 साल के, लेकिन इस समय में भी जब पूरी दुनिया एक ऐसी महामारी से लड़ रही है कोरोना वायरस, उसके बावजूद अगर आप राजनीति करते हैं, Kashmir का इशू उठाते हैं, हमारे प्रधानमंत्री जी को ऐसी ऐसी बातें बोलते हैं, तो इसे पता चलता है कि आपकी क्या सोच है और आप ही की नहीं आपके देश की क्या सोच है। तो बहुत अनफॉर्चुनेट है, क्योंकि इस टाइम पे अगर आप सामान बांट रहे हैं या खाना बांटने गए हैं तो यहाँ पर उस टाइम आप सिर्फ गरीब लोगों की मदद करिए। इस टाइम राजनीति करने का क्या फ़ायदा है? Kashmir के बारे में बात करने का या फिर इंडिया के बारे में बात करने का? आप अपना देश देखिए ना, आपके देश में खुद आपके पास पैसा है नहीं, लोग वहाँ पर मर रहे हैं, उसके बावजूद आप राजनीति करें। इसलिए क्योंकि एक ट्रेंड बन चुका है पाकिस्तान में कि अगर आपको पॉपुलर होना है तो फिर इंडिया में हमारे प्रधानमंत्री जी को अजीब अजीब चीज़ें बोलिए, तो बहुत अनफॉर्चुनेट चीज़ है। तो जब आपकी ऐसी सोच होती है तो फिर आप डेवलप भी नहीं होते, ना आप मेंटली डेवलप होते हैं, ना आप एज ए ह्यूमन डेवलप होते हैं, ना ही एज ए नेशन भी डेवलप होते हैं। तो इसलिए बहुत अनफॉर्चुनेट है। एंड होप कि अगर ऐसे सीख जाएँ, क्योंकि हम सीखने की कोई उम्र नहीं है, अगर अभी भी सीख जाएँ तो शायद कुछ उनका भला हो सकता है। नहीं तो अगर आप ऐसे बयानबाजी करते रहेंगे तो लोग आपको वैसे ही सीरियसली क्रिकेट में भी नहीं लेते थे, अब तो वैसे भी नहीं लेंगे।
Shahid Afridi के इस वीडियो के रद्द अमल के तौर पर Kashmir के ही एक नामवर सपूत और क्रिकेटर रायना ने एक ट्वीट दिया और इस ट्वीट में वो Shahid Afridi को बताते हैं कि Kashmir का एक इंच भी लेकर दिखाओ, हम फिर तुम्हें मान जाएं। बहरहाल उनका मैं ट्वीट आपके साथ शेयर करता हूँ। सुरेश रैना लिखते हैं, What all a person must do to remain relevant, even more so for a nation that is living on arms. So better do something for your failed nation and leave Kashmir alone. I am a proud Kashmiri and it is and will always remain an ill, inalienable part of India. Jai Hind. तो शाहिद आफरीदी, मज़ा आ गया। क्या फ़ायदा इस तरह के झूठे नारे लगाने का, इस तरह उछल उछल के बोलने का। ये जो तुम्हारा जूम जूम का बॉलिंग करने का अंदाज था, इसको सिर्फ बॉलिंग की हद तक रखो। कश्मीर को Cricket Field ना समझो। और ये बात प्राइम मिनिस्टर imran Khan को भी बता दो, जो अभी तक अपने आप को प्राइम मिनिस्टर नहीं समझता, वो क्रिकेटर ही समझता है। उसका यही ख्याल है कि कश्मीर एक Cricket Field है और ये पूरी की पूरी दुनिया एक Cricket Field है और वर्ल्ड कप है, और जिस तरह एक बार वो वर्ल्ड कप जीत गया था इसी तरह वो हर चीज़ जीत जाएगा, ऐसा नहीं होता। मैं पाकिस्तानी ओरिजिन का हूँ, मैं पाकिस्तान की भलाई चाहता हूँ, और पाकिस्तान की भलाई इसी में है कि हम पाकिस्तानी सच बोलना और सच को समझना सीख लें। सच को जानना ज़रूरी है। ये सच है जिसको जानकर हम अपनी राहों को बेहतर रास्ते पर डाल सकते हैं। हम कश्मीर कश्मीर की गर्दान करते हुए एक बार शाहिद आफरीदी तुमने ही कहा था कि हम से तो चार सूबे नहीं संभाले जाते, कश्मीर क्या संभले। हर कश्मीर आपका हिस्सा कैसे बनेगा, वो तो बन ही नहीं सकता, संभलना तो दूर की बात है। इन चीज़ों से बाहर निकल आए। ये जो इल्ज़ाम तराशी और अटैक करने का रवैया है कि हम हावी हैं दस नॉन मुस्लिम्स पर, ये बातें भूल जाओ। ये रियलिटी है कि कोई भी जंग हम पाकिस्तानी भारत से नहीं जीत सके। अगर हम अपने बारे झूठ बोलते रहें तो फिर हम ही नुकसान में हैं, किसी का इसमें कोई नुकसान नहीं है। खुदा के लिए रियलिटी को फेस करो, हकाइक को समझो। लेकिन रियलिटी को कौन फेस करेगा जब प्राइम मिनिस्टर imran Khan खुद एक बहुत बड़ा ट्रोल हो?
Twitter troll हों, हर हफ्ते एक से दो बार वो तीन तीन चार चार ट्वीट्स की सीरीज जारी कर रहे होते हैं यही Kashmir के मसले पे। चलिए ठीक है, आपकी राजनीति, आपकी सियासत इमरान खान साहब इसी पर चलनी है। बाय the way आपकी सियासत क्या इस पर चलनी है, वो तो आर्मी ने ही इस तरह चलानी है, मगर आप ख़ुद भी इसी तरह के मेंटालिटी के हैं। चलिए, आपने इमरान खान साहब Kashmir के हवाले से ट्वीट देना ही होता है, चलिए ठीक है दे दें, लेकिन उसके साथ साथ आप हिंदुत्व को, आरएसएस को तो समझें। जब मैं ये बात कहूँगा तो वही आपकी ट्रोल आर्मी मेरे ऊपर बिल्कुल हमला कर देगी कि ओ my God, ये देखें कि ताहिर जो है ये हिंदुत्व की सपोर्ट कर रहा है। बिल्कुल मैं हिंदुत्व की सपोर्ट कर रहा हूँ, इसलिए कर रहा हूँ हिंदुत्व की सपोर्ट्स कि हिंदुत्व में कभी आपके ख़िलाफ़ इस तरह की ज़ुबान नहीं बरती जाती। हाँ, आपके अब एक्शन की वजह से कभी कभी बरती जाए तो वो आप डिज़र्व करते हैं, वो एक अलग बात है, लेकिन कभी पहल नहीं होती। मोदी जी एक शाइस्ता आदमी हैं, सोफिस्टिकेटेड आदमी हैं, बात करना जानते हैं, वो एक ही ऑब्सेशन में नहीं रहा करते। लेकिन इमरान खान का तो जो ऑब्सेशन है, अगर उसका कोई फ़ायदा इमरान खान को या पाकिस्तान को कोई हो सकता हो तो चलिए मैं कहूँ कि मुझे चलिए ठीक है, इसका कोई फ़ायदा है, इसका उल्टा नुकसान है। मैं आपको बार बार ये बात बता रहा हूँ चूँकि एविडेंसेस हैं कि आप बहत्तर सालों में Kashmir का एक इंच नहीं ले सके और आइंदा सौ सालों में भी नहीं ले सकेंगे, तो फिर इस ऑब्सेशन का, अपना मजाक उड़ाने का क्या फ़ायदा। लेकिन इस ऑब्सेशन के हवाले से उन्होंने जो कल ही ट्वीट्स का एक नया सीरियल जारी किया, वो मैं बहरहाल आपके साथ शेयर करता हूँ। Modi's RSS inspired doctrine on IOJK very clear. First, deprive Kashmiris of their right of self-determination by illegal annexation of an occupied territory. Second, treat them as less than human by a three-pronged approach. One, trying to crush them with brute force, including using inhumane weapons like pellet guns against women and children. Two, imposing an inhumane lockdown, depriving Kashmiris of basic necessities from food to medicines. And three, by mass arrest of Kashmiris, especially youth, and isolating IOJK from the world by cutting off all communication links.
Third, by trying to show Kashmiri's right to struggle for self-determination guaranteed in UNSC resolutions as terrorism being abetted by Pakistan to create opposition for a false flag operation against Pak while detracting world attention away from Indian state terrorism in IOJK. एक ही चाबी इमरान खान के अंदर भरी हुई है Kashmir के हवाले से, वही मोदी, आरएसएस, वही ऑब्सेशन है। यानी हकाइक को समझने की बजाय, कोई थोड़ी सी अक्ल सीखने की बजाय, उसी चाबी को जो खिलौने वाला बंदर होता है उसकी चाबी को जब आप चलाते हैं तो वही टेप पूरी की पूरी चलना शुरू हो जाती है। कितने अफसोस की बात है, कितनी एम्बेरसमेंट है इनफैक्ट पाकिस्तान की इसमें कि बार बार आप पूरी दुनिया को बता रहे हैं, हेड ऑफ द स्टेट होने की हैसियत से ट्वीट्स दे रहे हैं, कोई आपकी बात सुनता ही नहीं। कितने शर्म की बात है। और पता है आपको कि इसका कोई हासिल वसूल नहीं, फिर क्यों करते हैं आप ऐसा? क्या फ़ायदा है आपको, पाकिस्तान को, पाकिस्तान की गरीब आवाम को क्या फ़ायदा है? वही जो एक बार शाहिद आफरीदी ने भोलपन में कह दिया था कि चार सूबे तो आपसे संभलते नहीं, Kashmir का क्या करना है, Kashmir खैर आप लेने की सकत तो रखते नहीं, फिर ये क्यों ड्रामे करते रहते हैं? क्यों गरीब अवाम के बिलियंस एंड बिलियंस डॉलर खामखा की सिक्योरिटी और असले पे लगा रहे हैं? क्या खब्त है आपको? लेकिन ये रियलिटी इमरान खान नहीं सोचेंगे, और जब इमरान खान इस रियलिटी को नहीं सोचेंगे, इसका इदराक नहीं करेंगे, तो नुकसान किसका है? पाकिस्तान की गरीब आवाम का, पाकिस्तान का खुद, और पाकिस्तान के ट्रोल्स पे बैठे हुए लोअर मिडिल क्लास के ये जो जज्बाती नौजवान हैं, आप मेरे ऊपर पल पड़ेंगे और गालियां बकने लगेंगे। क्या क्या आप हासिल कर लेंगे इन सब बातों से? क्या आप गेन कर लेंगे इन सब बातों से? सवाए ये कि अपने आप को जहालत और बेखबरी के अंधेरों में मज़ीद डालें। इसके अलावा आप क्या कर सकते हैं? दुख होता है मुझे। मैं पाकिस्तान का, पाकिस्तानी अवाम का भला चाहता हूँ, भला सोचता हूँ, इसलिए मेरी सख्त तनकीद है, इसलिए मेरी बिला तकल्लुफ़ तनकीद है। आप सुन लीजिए एक वीडियो क्लिप अभी, वही आज़ाद Kashmir जिसको आप आज़ाद Kashmir कहते हैं, वहाँ की ही एक बच्ची दुख के साथ कहती है कि उसके साथ किस तरह गैंग रेप हो रहा है, और वो कह रही है 2015 से वो इंसाफ मांग रही है और उसको इंसाफ नहीं मिलता। सुनिए और देखिए इस बच्ची की। मैं इस बच्ची को सलाम करता हूँ जिसने बहादुरी के साथ आके अपने दुखों की दास्तान मुख्तसर लफ्ज़ों में बयान की है।
अस्सलाम वालेकुम मेरा नाम मारिया ताहिर है। मेरा ताल्लुक़ भिम्बर आज़ाद Kashmir से है। मैंने गैंग रेप, ब्लैकमेलिंग और अगवा बराए तावान जैसे अज़ाब झेले हैं। 2015 से इंसाफ के लिए दर बदर की ठोकरें खाने पे मजबूर हूँ। मेरे मुलजिमान में हारून रशीद, मामून रशीद, जमील शफ़ी, वकास अशरफ, सनम हारून और तीन नामालूम शामिल हैं। पुलिस के पास जाती हूँ तो पुलिस पंचायत के हवाले कर देती है। पंचायत जिसकी लीडिंग आज़ाद Kashmir का सीनियर वज़ीर चौधरी तारिक फ़ारूक का भाई और बहनोई करता है। उन्नीस दिन तक पंचायत चलती है। मुलजिमान मानते हैं कि हमने सब कुछ किया। उसके बावजूद पुलिस और पंचायत हमसे इन तीन जराइम का गन पॉइंट पे राजीनामा लिखवा लेती है। दोबारा पुलिस के पास जाती हूँ तो पता चलता है कि एफ़ I R तो हो गई, एक नहीं दो दो, एक मेरी तरफ से और दूसरे मुलजिमान को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने के लिए पुलिस खुद से काटती है। मेरी एफ़ I R को खारिज कर दिया जाता है और मुलजिमान के तहफ़्फ़ुज़ के लिए काटी गई कमज़ोर सी एफ़ I R को रख के उसके मुताबिक सिर्फ दो मुलजिमान को गिरफ़्तार किया जाता है। जब मैं मीडिया लेके हवालात में जाती हूँ तो वो दोनों मुलजिमान जो हैं वो हवालात में नहीं होते, बल्कि सब इंस्पेक्टर के रूम में सो रहे होते हैं। मुझे इंसाफ न मिलने की सबसे बड़ी वजह आज़ाद Kashmir का सीनियर वज़ीर चौधरी तारिक फ़ारूक है, जो कि मुलजिमान की पुश्तपनाही करता है। मुलजिमान जिनका माजी सरकारी इमारतों पर हमला करना, डी सी एस पी को उनके ऑफिस में यरगमाल बनाना, लड़कियों से रेप, ब्लैकमेलिंग और बाद में उन्हें ज़िंदा जला देना, लड़कों तक से रेप, गरीब लोगों की जायदादों पर कब्ज़ा और बेगुनाह शहरियों का कत्ल शामिल है। साढ़े चार साल हो गए शरीयत कोर्ट मीरपुर में अपील चल रही है, लेकिन उस पर कोई समाअत नहीं हो रही, बल्कि बज़रिया पुलिस हमें ही इंतकामी कार्रवाई का निशाना बनाया गया है। आज़ाद Kashmir के हर फोरम तक गई हूँ, लेकिन मुझे यहाँ से इंसाफ नहीं मिला। अब जबकि मैंने बाकायदा तौर पे एक कंपेन स्टार्ट की है।
तो प्राइम मिनिस्टर imran Khan साहब, Shahid Afridi और आपकी तरह लाखों हज़ारों सोचने वाले लोगों, खुदा के लिए हकाइक का सामना करो। हकाइक ये हैं कि आप से वाकई ही चार सूबे नहीं संभल रहे, आप एक बाजू को अपने से गंवा चुके हैं, पूरे आधे पाकिस्तान को अपने से गंवा चुके हैं और Kashmir Kashmir करते करते एक इंच भी टच नहीं कर सके। कुछ तो पाकिस्तान की गरीब आवाम का सोचो, कुछ तो पाकिस्तान के मसाइल के बारे में संजीदगी से सोचो। और ये जो डिस्ट्रैक्शन रखी हुई है Kashmir के नाम पे, सारे मसाइल, सारी प्रॉब्लम्स को दूसरी तरफ फेंक दिया जाता है और कहा जाता है यही हमारा असल मसला है।
बेवकूफ़ बनाना बंद करें। और इसी सख्त कमेंट्री के साथ मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ, हाथ बांध के आपसे इजाज़त चाहता हूँ। खुदा हाफिज़ और नमस्कार।
Kashmir कोई इशू नहीं है, नहीं चाहिए पाकिस्तान को। पाकिस्तान से ये चार सूबे नहीं संभल रहे।
Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.
YouTube पर TAG TV का चैनल सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन का बटन भी दबाइए। किसी किस्म का चैलेंजिंग ज़माना हो, TAG TV अपने व्यूज़ और न्यूज़ लाने में देर नहीं करता। आपका तआवुन भी हमें चाहिए। TAG TV को अगर आप स्पॉन्सर्स कर सकें, आप इश्तहार दे सकें, तब भी हम आपके बहुत शुक्रगुजार होंगे।